नमस्कार दोस्तों, करता करे ना कर सके शिव करे सो होए, तीन लोक नौ खंड में महाकाल से बड़ा न कोई। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपके अपने YouTube channel KB Rashifal में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 27 दिसंबर दिन सोमवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली है। दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज सोमवार है, महादेव महाराज का दिन है। दोस्तों कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखना। दोस्तों जो इस वीडियो को सबसे पहले लाइक करेगा, महादेव महाराज उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। अगर दोस्तों आप पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 27 दिसंबर 2021 दिन सोमवार। आज की तिथि है अष्टमी। आज का नक्षत्र है हस्त नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। दोस्तों आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह छह बज के बयालीस मिनट पे। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम पांच बज के सोलह मिनट पे। दोस्तों आज का शुभ समय है सुबह ग्यारह बज के बारह मिनट से दोपहर बारह बज के सैतालीस मिनट तक। दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय है सुबह दस बज के तेरह मिनट से सुबह दस बज के पचपन मिनट तक। दोस्तों आज कुंभ राशि वालों का लकी नंबर है तीन और लकी कलर है नारंगी अथवा सुनहरा। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं, दिन की शुरुआत करने से पहले इन बातों को जान लें, मिलेगी सफलता, प्रसन्न होगी लक्ष्मी जी। जी हाँ दोस्तों, चाणक्य जी का कहना है कि सफलता उसी के हिस्से में आती है जो अपने काम, लक्ष्य और जिम्मेदारियों को लेकर गंभीर रहता है। जो इन बातों का ध्यान नहीं रखते उन्हें कभी सफलता नहीं मिलती है। सफलता एक दिन के प्रयासों से नहीं मिलती है, इसके लिए हर दिन कुछ न कुछ नया करना पड़ता है। इसलिए जब भी दिन की शुरुआत करें तो इन बातों को हमेशा ध्यान में रखें। नंबर एक, सभी कामों की सूची बनाएं। चाणक्य जी कहते हैं कि दिन का आरंभ करने से पहले पूरे दिन की कामों की एक सूची अवश्य बनाएं। जो लोग इस तरह से कामों की सूची बंद करते हैं उन्हें कार्यों को समय पर पूरा करने में मदद मिलती है और अगले दिन के लिए कोई कार्य भी नहीं छूटता है।
ऐसे लोग सभी कार्यों को समय पर पूर्ण करने में सफलता हासिल करते हैं। जो लोग सूची बनाकर कार्य नहीं करते उन्हें दबाव और तनाव झेलना पड़ता है। नंबर दो, अनुशासन। चाणक्य जी कहते हैं कि किसी भी कार्य में सफलता तभी मिलती है जब उसे पूर्ण अनुशासन से किया जाए। सफलता में अनुशासन का विशेष महत्व बताया गया है। अनुशासन व्यक्ति को कुशल बनाता है। अनुशासन को जो अपनाता है वो अपने कार्यों को समय पर पूरा करता है। नंबर तीन, रणनीति बनाएं। दिन की शुरुआत करने से साथ ही पूरे दिन के कार्यों की रणनीति अवश्य बनाएं। इनसे जुड़ी अन्य चीजों का भी ध्यान रखें। किस कार्य को कब और कितने बजे करना है, इसका पूर्ण ध्यान रखना चाहिए। इसके साथ ही इस बात की भी गुंजाइश होनी चाहिए कि परिस्थितियों के अनुसार रणनीति में तत्काल फेरबदल किया जा सके। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया हो और कुछ नया सीखने को मिला हो तो दोस्तों हमेशा की तरह एक लाइक जरूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में। कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, बहुत कुछ आपके कंधों पर टिका हुआ है और फैसले लेने के लिए स्पष्ट सोच भी जरूरी है। भविष्य में अगर आपको आर्थिक रूप से मजबूत बनना है तो आज से ही धन की बचत करें। आपके बच्चे के पुरस्कार वितरण समारोह का बुलावा आपके लिए खुशनुमा एहसास रहेगा। वह आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेंगे और आप उसके जरिए अपने सपने साकार होते हुए देखेंगे। जब आप अपने प्रिय के साथ बाहर जाएं तो अपने पहनावे और बर्ताव में नयापन रखें। दोस्तों, आज आपका मन ऑफिस के काम में नहीं लगेगा। आज आपके मन में कोई दुविधा होगी जो आपको एकाग्र नहीं होने देगी। जीवन की इन पेचीदगियों को समझने के लिए आज घर के किसी वरिष्ठ शख्स के साथ आप वक्त गुजार सकते हैं। आपके जीवन साथी के लबों की मुस्कान पल भर में आपका सारा दर्द गायब करने की काबिलियत रखती है। साथ ही दोस्तों, पिता के तरह के व्यक्ति का हर कार्य में आपको समर्थन मिलेगा और नए संपर्क भी बनेंगे। आने वाली पेसेटेंस और बैठकों की तरफ ध्यान दें। कीमती सामान के नुकसान या दुर्घटना से सावधान रहें। दोस्तों, आज आप नई योजनाएं बनाएंगे। नई और अप्रत्याशित घटनाओं से आपके मन में नए विचार आना स्वाभाविक है। अचानक किसी यात्रा का भी योग है। घर में किसी मुश्किल से सामना हो सकता है, लेकिन आप इस परिस्थिति से निपटने में काफी सक्षम हैं। सफलता की खुशी मानना अच्छा है, पर उसे जरूरी है अपनी असफलता से सीख लेना। दोस्तों, कोई जान पहचान वाला या भाई का साथी आपकी तरफ आकर्षित हो रहा है और जल्दी आपको सरप्राइज मिल सकता है। प्रेम संबंधों में नई शुरुआत आपको अपने पार्टनर से ज्यादा नजदीक ले आएगी।
धार्मिक झुकाव के कारण तीर्थ यात्रा का भी प्लान बन सकता है। दोस्तों, अपने लव लाइफ में आज एक नया मोड़ आने वाला है, जिससे आप दोनों के बीच की घनिष्ठता और भी बढ़ेगी। घरेलू जीवन में कुछ चिंता के पल आ सकते हैं, लेकिन आप उनके लिए अच्छी तरह तैयार हैं। रिश्ते में गलतफहमियां कोई बड़ी बात नहीं है, किंतु उन गलतफहमियों से अपने रिश्ते में कोई अंतर ना आने देना यह बड़ी बात है। साथ ही दोस्तों, आप खुशी मनाने के मूड में भी अधिक रहेंगे, लेकिन आपको यह भी समझना चाहिए कि अपनी अस्वास्थ्यकर जीवन शैली के चलते आप अपने स्वास्थ्य को बहुत नुकसान पहुंचाने पर तुले हुए हैं। आपको अपनी डाइट और शारीरिक मेहनत सहित सभी चीजों में कमी लानी होगी। लत वाली चीजें जैसे तंबाकू, अल्कोहल और ड्रग्स से भी आपको दूर रहना होगा, क्योंकि इनसे आपके स्वास्थ्य को गंभीर खतरा हो सकता है। अब बात करें दोस्तों आपके आज के प्रेम अथवा संबंध की, तो दोस्तों अपने साथी के साथ सकारात्मक वार्तालाप करने का प्रयास करें। आपने वास्तव में उपयुक्त तरीके से अपने साथी के साथ वार्तालाप नहीं की है और अभी तक आप आनंद और अपने रिश्ते को हल्के में ले रहे थे। दोस्तों, ये समय है कि आप दोनों किसी प्राकृतिक जगह पर जाएं, ताकि ऐसी जगह जाने से आप दोनों में सकारात्मक ऊर्जा और भावना का संचार हो, जिससे आप दोनों को खुलने में मदद मिलेगी, आपके रिश्ते में भी मजबूती आएगी। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यवसाय अथवा कैरियर की, तो दोस्तों काम करते हुए आप एक विस्तृत दृष्टिकोण को अपनाते हैं। यह आपका सकारात्मक पहलू है और इस सप्ताह के अंत में आपका दृष्टिकोण मौलिक लाभ में बदलेगा। जोड़ तोड़ से बचें और जो भी करें ईमानदारी से करें। दोस्तों, आपके काम की गुणवत्ता आपके काम की मात्रा के बजाय ज्यादा महत्व रखेगी। वफादारी स्वागतम होगी, जो किसी भी मुश्किल स्थिति से आपको बाहर निकाल देगी। कुंभ राशि वालों, आज एक बात का विशेष ध्यान रखना, घर में लाल गुलाब के पौधे लगाकर उनकी देखरेख करने से आपके प्रेम जीवन में और भी मधुरता आएगी। तो दोस्तों, ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। दोस्तों, आज सोमवार है, महादेव महाराज का दिन है। दोस्तों, अगर आप घर पर रहकर सच्चे मन से महादेव महाराज की पूजा आराधना करते हैं तो महादेव महाराज आपकी जरूर सुनेंगे और आपके सारे कष्ट दूर करेंगे। रोज की कुंभ राशि फल देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।